Welcome to my channel Unique Civil Tech. Today I am discussing how to apply loads in tower structure. ठीक है, तो जो पिछला ट्यूटोरियल था उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे आप टावर की ज्योमेट्री क्रिएट करते हैं, कैसे आप उसमें मटेरियल्स प्रॉपर्टीज असाइन करते हैं, स्पेसिफाई करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि कैसे हम अपने टावर पे लोड अप्लाई करेंगे। तो चलिए वर्क स्टार्ट करते हैं और साथ ही साथ में मैं आपको पिछले ट्यूटोरियल का लिंक भी शेयर कर दूंगा जिसमें मैंने सिखाया था कि कैसे आप टावर की ज्योमेट्री क्रिएट करते हैं। तो चलिए वर्क स्टार्ट करते हैं। तो वही ज्योमेट्री है जो मैंने पिछले ट्यूटोरियल में क्रिएट की थी। तो अब मेरे को क्या करना है, डायरेक्टली लोडिंग टैब पे जाना है। तो ये लोडिंग टैब है, आप इस पर क्लिक करें एंड लोड के डिटेल पे जाएं, ठीक है, और इसे ऐड करें और इधर जाके आपने डेड पे क्लिक करना है और टाइटल डाल देना है डी एल, ठीक है, और इसे ऐड कर दें। सेम प्रोसेस आपने लाइव लोड भी एंटर करना है और इसका जो शॉर्ट टाइटल डाल दें आप एल एल, ठीक है, और इसे भी आप ऐड कर दें और क्लोज कर दें। तो चलिए अब क्या करेंगे, हम डेड लोड पे क्लिक करेंगे और ऐड करेंगे, ठीक है, और इसे ऐड कर देते हैं और क्लोज कर देते हैं, ठीक है। अब लाइव लोड पे चलते हैं, ऐड करते हैं और नोडल लोड पे जाएंगे क्योंकि हमें नोड्स पे लोड लगाना है। तो जो टॉप में जो आपके लोड लगेंगे वो लगेगा एक माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव का, इसे आप ऐड करें, ठीक है, और एक लगेगा आपका माइनस वन किलो न्यूटन का, इसे भी आप ऐड करें और क्लोज करें, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहला मेरा सभी व्यूअर्स से अनुरोध है, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जितने भी टेक्निकल वीडियोज इस चैनल में अपलोड हो वो आपको तुरंत मिल सकें। तो चलिए वो आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब हमें क्या करना है, सेल्फ वेट पे क्लिक करना है और इसे असाइन टू व्यू पे चेक इन करें और असाइन कर दें और यस करें। तो आप देख सकते हैं जो भी लोड है वो आपका असाइन हो चुका है, ठीक है। अब बारी आती है लाइव लोड की, ठीक है। तो लाइव लोड हम कहाँ अप्लाई करेंगे, ये जो आपके पंख बने हैं टावर के, ठीक है, इसके जो नोड्स है इधर, ठीक है, इस इधर नोड्स पे हम इन लोड्स को अप्लाई करेंगे, लाइव लोड को, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, F Y minus zero point five को सिलेक्ट कर लेंगे एंड सेलेक्ट ऑप्शन पे चलते हैं, नोड कर्सर पे क्लिक करते हैं। अब आपको नोड सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। तो ये minus zero point five kilo newton metre का हम इसमें लोड लगा रहे हैं, लाइव लोड, वो हम लगाएंगे टॉप पे। तो आप थोड़ा सा इसे जूम इन करें, उसके बाद आप कॉर्नर्स के नोड्स को सिलेक्ट कर लें ठीक है। सेम प्रोसेस आप इस नोड को भी सिलेक्ट करें और इसे भी सिलेक्ट करें और इसे असाइन टू सिलेक्टेड नोड पे आपने क्या करना है, क्लिक करना है और असाइन कर देना है और यस करें, ठीक है। तो ये आपका लोड अप्लाई हो चुका है। सेम प्रोसेस आपने करना है, F Y minus one kilo newton metre पे क्लिक करना है और अब हमें इस नोड पे क्लिक करना है। सिमिलर वे में आपने कंट्रोल बटन होल्ड करके इस नोड को भी सिलेक्ट करना है। सेम प्रोसेस आपने लेफ्ट हैंड साइड भी करना है और असाइन कर देना है इसे भी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोड अप्लाई कर सकते हैं इसमें। अब हमें क्या करना है, इसमें ऑटो लोड कॉम्बिनेशन का यूज़ करना है, ठीक है। तो लोड के इस डिटेल पे गए और ऐड किया और ऑटो लोड कॉम्बिनेशन पे गए, सिलेक्ट लोड कॉम्बिनेशन कोड को आपने करना है I S four five six और I S eight hundred, ठीक है। और लोड कॉम्बिनेशन कैटेगरी में आपने टेबल नंबर फोर को सिलेक्ट करना है और जनरेट करना है लोड्स को और ऐड करना है और क्लोज करें। तो आपके कॉम्बिनेशन अप्लाई हो चुके हैं टावर के लिए। अब आप क्या करें, एनालिसिस पे जाएं एंड एनालिसिस कमांड पे क्लिक करें और ऑल ऑप्शन पे क्लिक करें और ऐड करें, ठीक है, और क्लोज करें इसे, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, इस पे रन एनालिसिस पे क्लिक करें और सेव कर दें प्रोजेक्ट को। फिर आपको पता लग जाएगा कि आपका स्ट्रक्चर सेफ है कि नहीं है। तो अभी हमारे पास टू एरर्स आ रहे हैं, तो एक बार हम चेक करते हैं कि कौन से एरर्स हैं। StaadPro error message, error in support input और these there is no support input, analysis will not, ठीक है। तो जो हमारे पास एरर आ रहा है सपोर्ट का एरर आ रहा है, तो आप इसे क्लोज करें, ठीक है। सपोर्ट्स पे चलते हैं एंड क्रिएट करते हैं supports, pixel support and support पे चेक करेंगे एंड व्यू ऑप्शन पे जाएंगे, फ्रंट व्यू पे गए, फ्रंट व्यू पे गए और नोड्स को सिलेक्ट किया। आइसोमेट्रिक व्यू में जाके आप इसे एक बार क्लैरिफाई करें और असाइन कर दें, ठीक है। उसके बाद अब आपने क्या करना है, एनालिसिस पे जाएं, रन एनालिसिस करें, ठीक है। अब देखते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर सेफ है कि नहीं है। तो आप देख सकते हैं हमारा स्ट्रक्चर बिल्कुल सेफ है टावर का, zero error, zero warning and zero nodes आ रहे हैं। तो आप go to post processing mode पे चेक इन करें और डन कर दें और अप्लाई करें और ओके कर दें। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास कुछ इस प्रकार का रिजल्ट आएगा एंड लेफ्ट हैंड साइड पे आपके पास टावर की पिक्चर आएगी, उसमें जो भी डिस्प्लेसमेंट है वो आपको ग्रीन कलर्स में शो हो रही है, कितनी डिस्प्लेसमेंट आ सकती है। एंड साथ में आपके पास समरीज वगैरह है जिसमें सारी डिटेल है dead load and live load की। आप चाहें तो रिएक्शन पे क्लिक कर सकते हैं, आपके पास रिएक्शन आ जाएगी। एंड लेआउट्स पे जाके आप बीम फोर्सेस पे भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करें तो आपके पास इधर डिटेल आ जाएगी, geometry, property, loading, shear bending, deflection, ठीक है। तो इसे आप क्लोज करें। तो इस प्रकार से आप इधर टावर्स के ऊपर लोड लगा सकते हैं। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, उसमें हम कुछ यूनिक डिस्कस करेंगे। And thanks for watching my video and good bye.